Hello my dear students, how are you? कैसे हैं आप सब? एक बार फिर से आपके अपने YouTube channel online chemistry with ATAL PATIDAR में आपका बहुत बहुत वेलकम करता हूं। आज के वीडियो में हम पढ़ने वाले हैं एक मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, एक most important name reaction organic chemistry की, Kolbe's reaction. Okay, Kolbe reaction के बारे में आज हम अच्छे से पढ़ेंगे, डिटेल में पढ़ेंगे। इसकी जो रिएक्शन है वो भी अच्छे से आपको क्लियर होने वाली है। बस आपका काम होगा इस वीडियो को एंड तक कंसंट्रेशन से, ध्यान से देखना। आपकी कंसंट्रेशन यहाँ व्हाइट बोर्ड पर अगर होगी तो ये जो नेम रिएक्शन है ये आपको चुटकियों में आज याद होने वाली है, ये आपसे मेरा वादा है। ठीक है, चलिए सबसे पहले हम यहाँ पर जो थ्योरी है वो पढ़ेंगे। इसमें कुछ वर्ड्स जो है, जो रिएक्टेंट है उनको पिक करेंगे और फिर ये रिएक्शन हम शुरू करेंगे। ठीक है, चलिए तो सबसे पहले लिखा है थ्योरी में कि when phenol is treated with sodium hydroxide, है ना, जब फिनॉल सोडियम हाइड्रोक्साइड के साथ में ट्रीट किया जाएगा तो क्या बनेगा, सोडियम फिनॉक्साइड का फॉर्मेशन होगा, है ना। सोडियम फिन, सोडियम फिनॉक्साइड का फॉर्मेशन होगा जब फिनोल को सोडियम हाइड्रोक्साइड के साथ में ट्रीट किया जाएगा। अब आगे लिखा है this sodium sodium phenoxide when treated with carbon dioxide. अब जो सोडियम फिनॉक्साइड का फॉर्मेशन हुआ था उस सोडियम फिनॉक्साइड को फिर से ट्रीट किया जाएगा कार्बन डाइऑक्साइड CO2 के साथ में। देन आगे क्या बनेगा, आगे क्या होगा, followed by acidification. Sodium phenoxide को जब ट्रीट किया जाएगा CO2 के साथ में तो जो प्रोडक्ट बनेगा उसका फिर से एसिडिफिकेशन होगा, एसिड से रिएक्शन होगी, HCl से H2SO4 जो भी है, है ना, तो एसिडिफिकेशन होगा। Undergoes electrophilic substitution to give ortho hydroxy benzoic acid, है ना, जो हमारा मेन प्रोडक्ट रहेगा। लिखा है as the main as the main product this reaction is known as Kolbe's reaction, है ना। Kolbe's reaction का मेन या मेजर प्रोडक्ट प्रोडक्ट क्या होने वाला है, ऑर्थो हाइड्रोक्सी बेंजोइक एसिड। ठीक है, चलिए अब फटाफट से रिएक्शन हम देखते हैं, आपको अच्छे से क्लियर हो जाएगी। टेंशन बिल्कुल भी नहीं लेना, फ्री माइंड होकर के, बिंदास होकर के वीडियो देखना है। आप जब तक इस चैनल पर हैं, जब तक आप मेरा वीडियो देख रहे हैं, आपको टेंशन बिल्कुल भी नहीं लेना है। सारी टेंशन आप मुझ पर छोड़ दीजिए, आप सिर्फ वीडियो देखिए ध्यान से। ठीक है, आपको रिएक्शन हो जाएगी याद, है ना। चलिए तो सबसे पहले हम फिनोल लेंगे और उसको किसके साथ में ट्रीट करेंगे, सोडियम हाइड्रोक्साइड के साथ में। ठीक है, चलिए तो ये हमारा फिनोल है, प्यारा सा प्यारा सा फिनोल। अब इसकी रिएक्शन किसके साथ में होगी, सोडियम हाइड्रोक्साइड मीन्स NaOH के साथ में, है ना। ये क्या है, फिनोल है। तो फिनोल की रिएक्शन या ट्रीट, फिनोल को ट्रीट किया सोडियम हाइड्रोक्साइड के साथ में तो क्या बनेगा, सोडियम फिनॉक्साइड का फॉर्मेशन होता है, है ना। चलिए बना देते हैं सोडियम फिनॉक्साइड।
बेंजीन रिंग, है ना। अब देखिए यहां से जो H है ये और यहां का जो OH है ये, ये H2O के रूप में एग्जिट हो जाएगा, वाटर मॉलिक्यूल के रूप में बाहर हो जाएगा। अब बचा क्या, यहां पर जो H है इसको सब्सटीट्यूट कर देगा ये Na, है ना, Na substitute कर देगा किसको, H को। तो यहां पर हो जाएगा O Na और ये क्या बन गया हमारा sodium, sodium phenoxide, sodium phenoxide, है ना। ये सोडियम फिनोक्साइड का फॉर्मेशन हुआ। अब इसकी रिएक्शन और किसके साथ होने वाली है, CO2 के साथ में। लिखा है this sodium phenoxide when treated with CO2, है ना, कार्बन डाइऑक्साइड। अब इस सोडियम फिनोक्साइड की रिएक्शन होगी CO2 के साथ में, तो क्या बनेगा, ध्यान से देखिए, ये बेंजीन रिंग, बेंजीन रिंग के साथ में यहां पर O और O के साथ में यहाँ पर जो ऑर्थो पोजीशन है, यहाँ का जो एक हाइड्रोजन है ये रिमूव होकर के इस सोडियम के पास में, है ना, तो यहाँ पर हो जाएगा OH और ये Na इस CO2 के साथ में जुड़ जाएगा यहाँ पर, तो ये हो जाएगा COONa। तो इसका फॉर्मेशन हुआ यहाँ पर एज अ प्रोडक्ट। अब इसका फिर से क्या होगा, एसिडिफिकेशन होगा, HCl, है ना, हाइड्रोक्लोरिक एसिड के साथ में ट्रीट किया जाएगा इस इस प्रोडक्ट को। तो अब यहाँ पर क्या बनने वाला है, यहाँ पर जो बनेगा वही हमारा मेजर या मेन प्रोडक्ट होने वाला है इस Kolbe reaction का, ठीक है। चलिए OH एज it is रहेगा यहाँ पर, और यहाँ पर ये जो सी डबल ओ है, सी डबल ओ और साथ में H, तो ये बन जाएगा सी ओ ओ एच प्लस, अब बाहर क्या हो जाएगा, क्लियरली दिख रहा है, देखिए यहां से Na और ये Cl क्या बाहर हो जाएगा, NaCl, है ना। और ये जो है हमारा मेन प्रोडक्ट है, रेड मार्कर से मैंने शो किया है, इसका नाम है ortho hydroxy benzoic acid. Ortho hydroxy benzoic acid का फॉर्मेशन हो जाएगा, जैसा कि यहां पर लिखा है ortho hydroxy benzoic acid as the main product. इस रिएक्शन का, इस Kolbe reaction का मेन प्रोडक्ट क्या हो जाएगा, ऑर्थो हाइड्रोक्सी बेंजोइक एसिड, ठीक है। I think ये जो पूरी रिएक्शन है, I hope ये आपको अच्छे से क्लियर हो चुकी होगी, है ना। जो थ्योरी है इसमें से हमने वर्ड्स पिक किए, इसमें से जो रिएजेंट्स, रिएजेंट्स है वो हमने पिक किए। सबसे पहले फिनोल को किसके साथ में ट्रीट किया, सोडियम हाइड्रोक्साइड के साथ में, तो क्या बना, सोडियम फिनोक्साइड का फॉर्मेशन हुआ। अब इस सोडियम फिनोक्साइड को फिर से ट्रीट किया C O two carbon carbon dioxide के साथ में, तो क्या बना, बेंजीन रिंग के ऊपर OH और सी डबल ओ एन ए। अब ये फॉर्म हुआ तो हुआ कैसे, यहाँ पर देखिए जो ऑर्थो पोजीशन है, हमें पता है कि जो बेंजीन रिंग है इसके हर एक कॉर्नर पर एक एक कार्बन एंड एक एक हाइड्रोजन होता है। तो यहाँ से एक हाइड्रोजन रिमूव होकर के इस सोडियम के पास चला जाएगा, सोडियम को रिप्लेस कर देगा मतलब कि, तो ये OH हो जाएगा और ये Na इस COO के साथ में आकर के यहाँ पर अटैच हो जाएगा, ठीक है।
अब इसकी रिएक्शन, इसका जब एसिडिफिकेशन हुआ, HCl के साथ में ट्रीट किया, HCl के साथ में रिएक्शन हुई इसकी, तो क्या बना, ये Na और ये Cl NaCl के रूप में एग्जिट हो, हो चुका है। अब यहाँ पर OH तो एज इट इज़ है और COO और ये हाइड्रोजन ये जुड़ जाएंगे तो ये बन जाएगा ओइक एसिड, है ना, कार्बोक्सिलिक एसिड फंक्शनल ग्रुप है ये, ठीक है। तो इसका पूरा नाम हो जाएगा ऑर्थो हाइड्रोक्सी बेंजीन रिंग और सी डबल ओ एच है तो benzoic acid, ortho hydroxy benzoic acid का फॉर्मेशन हो चुका है Kolbe's reaction में। तो I hope Kolbe's reaction I think आपको अच्छे से क्लियर हो चुकी है। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा है, पसंद आया है, मेरी मेहनत आपको अच्छी लगी है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए। लाइक करने में आपका कुछ नहीं जाएगा, मुझे कॉन्फिडेंस मिलता है नेक्स्ट वीडियोस बनाने के लिए, ठीक है। तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए। अगर आप चैनल पर नए आए हैं तो प्लीज़ चैनल को सपोर्ट कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, साथ में बेल आइकन प्रेस कीजिए ताकि इसी प्रकार के इंपॉर्टेंट वीडियोस आप तक जल्दी से जल्दी पहुंच जाए। एक और रिक्वेस्ट है कि वीडियो को अधिक से अधिक शेयर कीजिए जितना ज़्यादा हो सके, ठीक है। चलिए मिलते हैं अब नेक्स्ट वीडियो में। थैंक्स फॉर वॉचिंग। जय हिंद।